नमस्कर दोस्तों श्वागत हैं आप से भी लोगों का एक बर फिर से दोस्तों आज के बिड़ों बहुत ही सुन्दर हैं इस बिड़ों के लिए कमशे कम आप अपना दस मिनट का बहु मुल्वे शमय जरू निकालना दोस्तों घर के द्वार पर गोमुत्र गंगा जल टांगन शिक्या होता है सायद यह जानकारी अभी तक के आपको किशी ने नहीं बताया होगा दोस्तों मैं आप लोगों को वही उपाय बताता हूँ वही जानकारी बताता हूँ जो जानकारी नवीन हो जिसमें आप सभी लोगों का भला चीपा हो दोस्तों मैं कही दिन बोलता हूँ हमारे इस चैनल में ब्यूज आए या ना आए सबी स्क्रेवर बढ़े या ना बढ़े इससे हमें किसी भी प्रकार का कोई फरका नहीं पड़ता अगर हमारे ब्ड़ो को देख करके आप में से किसी भी एक भी व्यक्ति का भला होते तो हमें भी अच्छी लगते हैं दोस्तो हमें भी पुन्य की प्राप्ति होता और इश्वर के दोस्तो हम इश्वर की नजर में एक अच्छे सज्जन विक्ति भी बनते जा रहे हैं तो दोस्तो आपने देखा होगा लोग अपने घर के बाहर पानी रखते हैं गर के द्वार पर भगवान की मुर्टी लगाते हैं यहाँ तकि दोस्टों घर की दौार पर धन दायक पोधे लगाते हैं यंत्र लगाते हैं लेकिन कि आप जानते हैं कि इन सबसे ज्यादा पावर फुल चमतकारी गो मुत्र एवं गंगा झला है जिसे प्रतेक हिंदु बहन को अपने घर के मुख्य द्वार पर जरू टांगना चाहिए रखना चाहिए दोस्तो इसके फैदे जानोगे तो कल शे आप यकीन मानिए आप अपने घर के द्वार पर गोमुत्रा और गंगा जल का शिशी भर करके टांगना शुरू कर दोगे दोस्तो इसे घर के द्वा चला यह चमतकार आप में सधिकता लोग पुछेंगे कि गो मुत्र गंगा जल टांगने के यह चमतकार है यह आपको कैसे पता चला तो दोस्तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा दोस्तो मैं आप लोगों को अपने गुरू के बारे में एवं मेरे मार्ग दर्सन करने वा जो चमतकार सिखा है उसे आज किस बीड़ो में आप लोगों को बताने जारूं इसे शुन करके आपके आँख फटी की फटी रह जाएगी दोस्तो इसलिए इस बीड़ो को आज आप लोगों को पूरा जरूर देखना है बहुत ही शुन्दर बीड़ो है ज्यान बरतक जानकार जानकारी बताने इस पहले सबी लोगों से निविधन करना चाहूंगा अभी तक विड़ो को लाइक नहीं किया होंगे तो विड़ो को लाइक जरूर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बाजू में बने बेल का ऐकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं इस पकार की ज्या विडिक्राइंस सहस्टा से जिस प्रकार नकरात्मक्षक्ति से अत्यदिक परशान होने पर गौवमाता की चरण का धूल अगर अपने मस्तक पर लगा लिया जाएं तो नकरात्मक्षक्ति जो हैं ओ आब के बाल बांका नहीं कर पाएंगे नकरात्मक्षक्ति आब के पीछा चोड़ देते हैं अगर इसे भी अत्यधिक शक्ति चाली होता है जो गो मुत्र है आपने देखो कि बहुंचे घरों में इनके छीटे भी मरवाते हैं, गो मुत्र चीटे जिस घर में मारा जाए वह घर यह परता, तिर्था जैसा पवित्र हो जाता है, उस घर से नगरात्मक शक्तियां बश्वमा हो जाती हैं, तो इसके फैदे भी बताऊंगा, थोड़ा सब जानतें, गंगा जल को पतित पाउनी कहा जाता है, और था दोस्तों, पापयोगे पाब को दुर करने वाला, दोस्तों गंगा मैया के जल में इश्नान करने से सारे पाप दूल जाते हैं एवं मृत्यू के बाद मुक्छकी प्राप्ती होती हैं गंगा जल कभी दूसित एवं खराब नहीं होता आपने देखाओगा बहुंचे लोग अपने घर में पुजानिस्थान पे गंगा जल भर करके रखने कभी दूसित नहीं होता ये कभी खराब नहीं होता और गंगा जल का केवल एक बूंद आपको नकरात्म सक्ति से बचा साकते हैं आपके भाग उदै कर सकते हैं हमारे धर्मसास्त्र कहते हैं प्रती दिन नहाने के पानी में गंगा जल की दो बूंद डाल करके इश्नान किया बाल भी बाका नहीं कर सकता तो आई अब इस विडों में जान लेते हैं कि घर के द्वार पर गंगा जल टांगने से क्या होते हैं गोमुत्र टांगने हैं दूसरे को नहीं बताते दोस्तों वही बात हो गई जैसे कि वैद वाले प्राचीन समय से हमने देखते आ रहें दोस्तों जो आईरवेद की जितने भी जानकार हैं वैद लोग हैं अपने ज्यान को नहीं बताते दोस्तों पैसे पूना फैले आयर्वेट की जानकरी पूना फैले तो आप लोगों कभी कर्टब बनता है कि इस जानकरी को दुश्रे को बताना और इस बिड़ो को शेर करना तो दोस्तों आप सब लोग भूत प्रेत बाधा जिन जिनात नकरात्मक सक्ति से बचने के लिए क्या कुछ नहीं कर दोस्तों और भी आपके पास में खीचे चले आते हैं ये फ्री कर राम बार अचु कुपाय मैं आप लोगों बतारों जो की निज सक्ति कबंधन आपकी घर में करेंगे जो हमारे पिरी गुरु शमान नागर संद से हमें प्राप्ता हुई हैं दोस्तों आपको दो छोटे सी सी लेना है एक में गोमुत्र भर लेना है और एक में गंगजल भर लेना है काच के सी सी लेना है और इसे दोस्तों घर के द्वार पर रश्शी में बांध करके टांगना है घर के आपको अंधर द्वार पर घर के आपको अंधरूनी अंधर द्वार पर एक शिशी में भल लिजे और इसी दोस्तों आपको अपने घर के द्वार पे टांगना है लटका देना है जब तक ये दोनों चीज आपके घर में एक शाथ बंदे रहेंगे दोस्तों तब तक कोई भी काली शक्ती बिनाशक शक्ती आपके घर में नहीं आ पाएंगे आपके बाल भी बांका नहीं कर पाएंगे ये पावर होती गंगाजल और गो मुत्र का इसके प्रेक्टिकल हमने शोयम देख चुके दोस्तों हम बचनों में बंदे इसलिए उनके नाम एड्रेस नहीं बता सकते ने था दोस्तों ये परियोग हम छिने करा हैं उनके नाम एड्रेस भी बता देतें तो गंगाजल गोमुत्र का बहुत पावर होती है, पहले परयोग हैं, अब दुसरे परयोग शुनिए, मेरे बहुत से माता बहान, भाई बंधु, गरी कलेश, कुल अच्मी घर में धन करना आना इसे बहुत परसान रहते हैं, और ये परसानी सौ में से 95 लोगों की हैं, तो ऐ ऐसा माना जाता हैं, जिस घर के द्वार पर गोमुत्र, गंगजल, टंगा होता है, वहां कुल अच्मी आही नहीं शक्ती, हमेशा ध्यान रखना दोस्तों, कुल अच्मी अमुश्वा और अभिवार के दिन ही ज्यादा आती, वैसे इनके आने का कोई दिन ये तीथी कुल अच्मी नहीं आ सकती, और जितने भी बीमारी चेवा, महामारी बीमारी क्योंनों, बड़े बड़े जो रक्षशी शमंदी बीमारिया होती ही, जो कि दोस्तों, चणबर में किशी ग्राम को, किशी नगर को भी खा सकती, ऐसे बीमारी भी आपके घर में आने शक्ती, प अहाँ साक्षात, काल भी आ करके आपके अहित नहीं कर पाएंगे, उस घर में कभी भी अकाल मृत्यू नहीं होती, उस घर के लोग अपने आसपास के लोगों से अधिक उनती करता है, और दोस्तों, उस घर के लोगों के, आप जरू देखना सोचने समझने की छमता, और घर के लोगों की अपेक्षा अत्यधिक बढ़ जाती हैं दोस्तों हमारे शनातन धर्म में गो माता बहुत पुझनी है माता गंगा बहुत पुझनी है और जीस इस्थान में गो माता की रखी अगर गंगा जल है गो मुत्रा है वहाँ पे कुछी भी शक्ति आपके बाल वाका नही पुझनी है और जीस इस्थान में होता है दोस्तों उस इस्थान को तीर्थ जर्षा पवित्रा कर देता है तो दोस्तों आप भी कोशिश करें आप अपने घर के द्वार में आज शेही गो मुत्रा और गंगा जल टंगना शुरू कर दें इसका फैदा यह मिलेंगे कि आपक को रोक लेगा किशी भी प्रकार के नकरात्मक शक्ति आपके घर में परवेश्ट नहीं करेंगे कूल अच्छिमी या फिर कूल अच्छिमी के शाथ में दुख तकलिब उनके पुत्र कहा है यह भी उनके शाथ में आते तो यह उसे आने से रोकेंगे तो दोस्तों आसा करता आपके छोटे से से किसी के जिंदगी में खुशाली ला सकता है दोस्तों किसी के जो निरासा पड़े जीवान है उस दोस्तों इसमें बाहर ला सकता है तो यह जानकारी कैसा लाग है में कोमेंट सेक्षन में जरूर बताना जानकारी को बस अपने तक शिमित मत रखने से चालेगा बिड़ो देखने के लिए धनिवाद दोस्तों नमस्कार ओम नमाशिवायन